एक समय की बात है, किसी आश्रम में एक शिष्य अपने गुरु की आज्ञा अनुसार हर काम करता था। वह अपने गुरु का बहुत सम्मान करता था, लेकिन वह शिष्य स्वभाव से काफी आलसी और सुस्त प्रवृत्ति का था। शिष्य अपनी शिक्षा के प्रति भी बहुत अधिक लापरवाह था। आज के कार्यों को कल पर टालने की तो उसकी जैसे आदत सी बन गई थी और किसी भी तरह की जिम्मेदारी से वह सदैव भागने की कोशिश करता। अपने प्रिय शिष्य के इस तरह के आलसी व्यवहार को बढ़ता देखकर आश्रम के गुरु भी बहुत चिंतित हुए। उन्हें हर पल यही चिंता सताती कि कहीं मेरा शिष्य जीवन के कठिन संघर्षों में पराजित ना हो जाए, क्योंकि गुरु यह बात जानते थे कि एक आलसी व्यक्ति बिना कोई कर्म किए हमेशा फल को पाने की इच्छा रखता है। वह अपना पूरा समय बस सोचते रहने में ही बिता देता है, न कि कोई कार्य करने में। एक आलसी व्यक्ति शीघ्र कोई निर्णय नहीं ले पाता और यदि वह जोश में ऐसा कर भी ले तो उस पर वह अमल नहीं कर पाता। ऐसे व्यक्ति को अपने आस-पास के वातावरण का भी कुछ पता नहीं चलता, ताकि वह भाग्य द्वारा मिले अवसरों का उचित लाभ उठा सके। गुरु ने मन ही मन अपने शिष्य के इस आलसी स्वभाव को खत्म करने की एक योजना बना ली। योजना के अनुसार एक दिन गुरुदेव ने अपने शिष्य को एक चमकदार सफेद रंग का पत्थर दिया और कहा, वत्स, मैं 2 दिनों के लिए तुम्हें इस जादुई पत्थर का एक टुकड़ा देने जा रहा हूँ। इस पत्थर से तुम जिस किसी भी लोहे की वस्तु को स्पर्श करोगे वह सोने में बदल जाएगी। गुरु कहते हैं कि तुम इन 2 दिनों में जितना भी चाहो उतना सोना बना सकते हो, लेकिन एक बात स्मरण रहे, अगले दिन सूर्यास्त के बाद मैं तुमसे यह जादुई पत्थर वापस ले लूंगा। अपने गुरु के द्वारा प्राप्त हुए इस अवसर को पाकर वह युवक बहुत प्रसन्न हुआ। पहले दिन वह खुशी के मारे यह कल्पना करने में ही बिता देता है कि जब उसके पास बहुत सारा सोना होगा, बहुत धन और ऐश्वर्य होगा तो उसका जीवन कितना आनंदमय और अच्छा होगा। उस समय जीवन में किसी भी तरह का कोई कष्ट नहीं होगा, कोई पीड़ा नहीं होगी। उसके पास इतने अधिक नौकर चाकर होंगे कि उसे पानी पीने के लिए भी उठना नहीं पड़ेगा। आगे उस शिष्य ने यह योजना बनाई कि जब उसके पास ढेर सारा सोना होगा धन होगा तब वह एक बहुत ही बड़ा और भव्य घर बनवाएगा, जिसके सामने एक बहुत ही आकर्षक बगीचा होगा, जिसमें वह हर शाम को घूमेगा, भ्रमण करेगा और वह अपने लिए एक बहुत सुंदर घोड़ा गाड़ी खरीदेगा, जिसका की रथ सोने का होगा और वह किसी भी काम के लिए खुद को कभी कष्ट नहीं देगा। उसके एक इशारे पर ही दास दासियां वहां उपस्थित हो जाएंगे। उस युवक का पहला दिन सिर्फ सोचने और व्यर्थ की कोरी कल्पनाओं में ही बीत गया। अगले दिन जब सुबह हुई तो वह उठा। उसे अच्छी तरह से याद आया कि आज लोहे से सोना बनाने का दूसरा और अंतिम दिन है। आज उसने अपने मन में पूरे दृढ़ निश्चय के साथ यह संकल्प लिया कि आज वह गुरुजी द्वारा दिए गए उस जादुई पत्थर का लाभ जरूर उठाएगा। उसने यह निश्चय किया कि वह बाजार जाएगा और वहां से लोहे की बड़ी बड़ी वस्तुएं खरीदेगा तथा उन्हें सोने में परिवर्तित यानी बदल देगा। आधा दिन बीत गया, पर वह युवक अभी भी यह सोच रहा था कि चलो अभी तो काफी समय है, मैं कभी भी बाजार जाकर सामान ले आऊंगा। यही सोचते सोचते दोपहर हो गई। इसलिए उसने कहा कि दोपहर का भोजन करने के बाद तो जरूर जाऊंगा, लेकिन खाना खाने के बाद तो उस लड़के को आराम करने की आदत थी, इसलिए उठकर मेहनत करने के बजाय उसने आराम करना उचित समझा। उसने कहा कि बस थोड़ी देर की बात है, आराम करके मैं तुरंत ही बाजार निकल जाऊंगा। लेकिन सुस्ती से भरा उसका शरीर जल्द ही गहरी नींद में खो गया और जब उसकी आंख खुली तो उस समय सूर्यास्त हो चला था। यह देखकर उसके होश उड़ गए। वह तेजी से बाजार की ओर भागा, लेकिन रास्ते में उसे उसके गुरुजी मिल गए। गुरुजी को देखकर वह थोड़ा डर गया, क्योंकि गुरु आज उससे पत्थर वापस लेने वाले थे। इसलिए वह शिष्य आगे बढ़कर अपने गुरु के चरणों में गिर पड़ा और गिड़गिड़ाते हुए उस जादुई पत्थर को अपने पास रखने की याचना करने लगा। उसने कहा कि गुरुजी, बस एक दिन के लिए ये पत्थर मेरे पास रहने दें। लेकिन गुरुजी नहीं माने और उस शिष्य से उस जादुई पत्थर को अपने हाथों में ले लिया। इस तरह शिष्य का अमीर बनने का सपना भी टूट गया। लेकिन इस घटना से उस आलसी शिष्य को जीवन की एक बहुत बड़ी सीख मिली। अब उसे अपने आलस्य पर बहुत पछतावा होने लगा। उसने यह समझा कि आलस्य किसी भी व्यक्ति के जीवन के लिए एक अभिशाप है।
आलस्य किसी व्यक्ति की सफलता की राह में एक बहुत ही बड़ी बाधा है। इसलिए उस युवक ने यह प्रण लिया कि अब वह अपने काम से कभी भी हार नहीं मानेगा और अपने आप को एक मेहनती, सतर्क और सक्रिय व्यक्ति बनाकर साबित करेगा। दोस्तों, काम को टालना एक आदत है और यह आदत हम खुद बनाते हैं। आदत एक धागे की तरह होती है जिसका एक आवरण आसानी से टूट जाता है, लेकिन यदि एक ही धागे को कई बार लपेटा जाए तब उसे तोड़ना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। जैसे उस लड़के को अपने आलस्य की बुरी आदत के वजह से इतना बड़ा अवसर खोना पड़ा। आलस्य के 5 प्रमुख कारण इस प्रकार हैं। पहला कारण है भोजन। जब हम कोई ऐसा भोजन करते हैं जिसमें खुद कोई जीवन नहीं होता है, तब यही भोजन हमारे शरीर के लिए बोझ बन जाता है और फिर ये हमारे भीतर आलस्य पैदा करता है, क्योंकि हमारा शरीर भोजन से मिलने वाली ऊर्जा पर ही निर्भर करता है। इसलिए यदि आलस्य से बचना है तो हमेशा आसानी से पचने वाले सुपाच्य भोजन ही करें। दूसरा कारण है मेहनत करने से पहले परिणाम को आंकना। दोस्तों, आलस्य का दूसरा कारण है किसी काम को करने से पहले उसके परिणाम के विषय में सोचना। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो काम करने से पहले या जान लेते हैं कि इस काम का फल मिलने की संभावना काफ़ी कम है, तो वह उस काम को टालने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि उनमें उस काम को करने की पूरी प्रेरणा कम हो जाती है। इसी वजह से वे असफल हो जाते हैं। तीसरा कारण है रुचि के अनुसार काम का ना होना। कोई ऐसा काम जो आपकी रुचि के अनुरूप ना हो या आपको वह काम करना अच्छा ही ना लगे, तो आप उस काम को टालते चले जाएंगे। अंत में आप उस कार्य को करने से इनकार कर देंगे, क्योंकि उस कार्य में आपकी कोई रुचि ही नहीं थी। चौथा कारण है असफलता का डर। यदि किसी काम में हमारे असफल होने की संभावना अधिक है, तब भी हम उस काम को टालने की पूरी कोशिश करते हैं। पांचवा कारण है कम समय में बड़ी चीज़ें को पाने की चाह। अक्सर लोग बड़ी चीज़ों को पाने के लिए कठिन परिश्रम ना करके किसी छोटे रास्ते यानी शॉर्टकट की तरफ भागते हैं, और जब हमें शॉर्टकट से 4 दिन की खुशी के बाद फिर से वही असफलता मिलती है, तब हम हार मानकर आलस्य के कारण बड़े लक्ष्यों को छोड़ देते हैं। दोस्तों, आलस्य को जड़ से खत्म करना है तो अपने जीवन में सबसे पहले नियंत्रण लाएं, गंभीर बने। किसी भी चीज़ को पाने के लिए अक्सर लोग जल्दबाजी बहुत करते हैं, जो कि हमारी सबसे बड़ी गलती है।
बड़े लक्ष्य को पाने के लिए सबसे पहले किसी पन्ने पर छोटे-छोटे लक्ष्य तय करें और हर दिन चरणबद्ध तरीके से उन्हें पूरा करने की कोशिश करें, क्योंकि छोटे-छोटे लक्ष्य ही हमें हमारे बड़े लक्ष्यों की ओर ले जाते हैं। खुद को सकारात्मक रखने के लिए महापुरुषों या किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में पढ़ें जो अपने परिश्रम के बल पर ऊंचे मुकाम तक पहुंचे हों। हर रोज़ खुद से एक वाक्य बोलें कि मैं यह काम ज़रूर कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, और कभी भी इस बात से ना डरें कि असफल होने पर लोग क्या कहेंगे। याद रखें, लोगों का काम ही है कहना। और हाँ, एक बात हमेशा याद रखें कि असफल होने से बड़ी गलती है कोशिश नहीं करना। इसलिए असफल होने से मत डरो, एक कोशिश जरूर करो। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी ने इस कहानी के माध्यम से काफ़ी कुछ सीखा होगा। इस कहानी के विषय में आप सभी का क्या विचार है, नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। और इसी तरह की मोटिवेशनल और इंस्पिरेशनल वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं वैसे ही MOTIVATIONAL VIDEO के साथ, तब तक के लिए thank you.